संभल में निपुन भारत मिशन के अंतरगत जिलाधिकारी ने शिक्षकों से किया संबाद शासन की गाइडलाइन के अनुसार बच्चों को शिक्षित बनाने के लिए किया निर्देशित धामपुर के मुहला पहाडी दर्वाजा में मीट व्यापारियों में ग्राहक को लेकर चले लाठी डंडे मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल पुलिस ने दो युवकों को हिरासत में लिया चांदपुर क्षेतर के गांव केलनपुर में खेत में जा रहे किसान की ट्रेन की चपेट में आने से मौथ सूचना पर पहुँची पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेजा चांदपुर स्थित गुलाब सिंह हिंदू सनातकोत्तर महाविध्यालय चांदपुर में पुरातन छातर सम्मेलन का किया गया आयोजन इस अवसर पर कुमारी भावना व कुमारी शरष्टी द्वारा अतितियों के सम्मान में किया गया स्वागत गीत प्रस्तुत बंगाल में महिला डॉक्टर से गैंगरेप के बाद हत्या के विरोध में बिजनौर में महिलाओं ने निकाला कैंडल मार्च इस दौरान दुशकर्म वहत्या के आरोपियों को फांसी की सजा दिलाए जाने की मांग की संभल के कोतवाली चंदौसी के गणेश कॉलोनी में तीसरी कक्षा के छात्र की करंट की चपेट में आकर मौत परिजनों का रोरो कर बुरा हाल बिजनोर के मंडावर थाना क्षेतर के ग्राम काजी वाले से इनामपुरा की ओर जा रही सड़क पर दिखाई दिया गुलदार ग्रामीनों ने वन विभाग से गुलदार पकड़ने की मांग की अम्रोहा के हसनपुर में कोचिंग सेंटर में दबंगों ने छात्र के सिर पर लोहे की रॉड मार कर बुरी तरह से किया घायल पीडित ने पुलिस को तहरीर दे कर दबंगों पर कार रवाई की मांग की पुलिस ने घायल को मेडिकल के लिए भेजा मुरादाबाद में एयरपोर्ट नौकरी लगवाने के नाम पर एक युवक से 40,000 रुपए की ठगी का मामला आया सामने युवक को कैंटीन में नौकरी लगवाने का जहांसा दे कर रकम वसूले जाने का लगाया आरोब मुरादाबाद में बाइक सवार बदमाशों ने एक जन सेवा केंदर संचालक से डेढ़ लाख रुपए कैश और एक लैप्टॉप की की लूट घटना की सूचना पर तुरंत हरकत में आई पुलिस ने एक आरोपी को दबोचा मंडल मुरादाबाद में पहली बार अभी तक द्यूज चैनल का डिजिटली महावतार अब आपके मॉबाइल में होगा न्यूज एवं मनुरंजन का अनुखा संसाथ गूगल पिले स्टोर में जाकर अभी तक न्यूज चैनल डाउनलोड करें और अपने मॉबाइल में देखें जन्नल नौलेज पर आधारी जीनियस काउन स्वास से संबंदित कारेकरम, हेल्थ केर, गानों पर आधारी सुनहरे पर अपने मंदल की न्यूज और धेख सारे मनुरंजन के कारेकरम, अपने मॉबाइल में अभी डाउनलोड करें अभी तक न्यूज चैनल डेखें